हेलो दोस्तों, ऑनलाइन स्टडी पॉइंट में आपका स्वागत है। तो जैसा कि आपको पता है, हमारी हिस्ट्री की सीरीज़ कंटिन्यू है, जिसमें हम हिस्ट्री के डेली टॉप थर्टी क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं, जो कि एग्जाम्स में बार बार पूछे गए हैं और आने वाले एग्जाम्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। सो प्लीज़ गाइस, वीडियो को पूरा देखिएगा, इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारा जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड कर लीजिए, सभी कुछ आपको वहाँ पर मिल जाएगा। इसके अलावा लास्ट टेन मंथ्स जनवरी से लेकर अक्टूबर तक के जो करंट अफेयर की पीडीएफ है वो भी लॉन्च हो गई है, सिर्फ और सिर्फ फिफ्टीन रुपीज़ में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर के उसको परचेस कर सकते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। मौर्य काल में सीता से तात्पर्य है। ठीक है, सीता जो हम बात करें वर्ड यूज़ किया जा रहा है तो किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता था? तो जो राजकीय भूमि से प्राप्त आय होती थी उसके लिए सीता जो वर्ड है यूज़ किया जाता था। मौर्य के बारे में हम पहले बहुत बार बात कर चुके हैं। तेरह सौ, सॉरी, तीन सौ बाईस बीसी में ईसा पूर्व चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। सेल्यूकस निकेटर, मेगस्थनीज इंडिका, फिर इसके बाद बिंदुसार आते हैं। तो ये सारा कुछ हमने काफ़ी बार डिस्कस किया हुआ है। बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो बंगाल के जो प्रथम गवर्नर जनरल थे वो थे वॉरेन हेस्टिंग्स। ठीक है, वॉरेन हेस्टिंग्स जो हैं बंगाल के पहले गवर्नर जनरल रहे हैं। इसके बाद हम बात करें इनके बारे में कुछ, जैसे कि जो विलियम विल्किंस थे, ठीक है ना, चार्ल्स विल्किंस भी जिनका नाम है, जिन्होंने गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था, तो उनको आश्रय प्रदान किया गया था वॉरेन हेस्टिंग्स के द्वारा। और इसी के समय हम बात करें सत्रह सौ बयासी में जोना जॉनथन डंकन ने बनारस में संस्कृत विद्यालय की स्थापना की थी। ठीक है, और इस इन्होंने ही 1781 में कोलकाता में मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम मदरसा भी स्थापित किया था। ठीक है, इसके बाद हम बात करें इनके टाइम पर जो पहला एंग्लो मराठा युद्ध है, द्वितीय एंग्लो मैसूर युद्ध है वो हुआ था। प्रथम एंग्लो मराठा युद्ध सालबाई की संधि से और द्वितीय एंग्लो मैसूर युद्ध जो है मंगलौर की संधि से समाप्त हुए थे। तो इतना आप इनके बारे में याद रखेंगे। कोलकाता एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय गम, हम बात करें बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था, तो आंसर इसका हेस्टिंग्स। ओके, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति किससे संबंधित है? तो ये भी संबंधित है वॉरेन हेस्टिंग्स के, जिनसे जिनको हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया है। इनमें से किसने बंगाल का द्वैत शासन प्रणाली जो है उसको समाप्त कर दिया था? तो आंसर होने वाला है इसका वॉरेन हेस्टिंग्स। और हम बात करें द्वैत शासन जो है रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा शुरू की गई थी, जिसके तहत राजस्व वसूलने, सैनिक संरक्षण एवं विदेशी मामले जो हैं कंपनी के अधीन थे, जबकि शासन चलाने की जो जिम्मेदारी थी वो नवाब के हाथों में थी, है ना। सो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। द्वैत शासक का जनक किसको माना जाता है? तो आंसर होने वाला है इसका, किसको माना जाता है जनक? तो जनक माना जाता है इसका रॉबर्ट क्लाइव को, है ना।
1802 की बसीन की संधि पर हस्ताक्षर किनके मध्य हुए थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है अंग्रेज तथा बाजीराव द्वितीय। बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के बीच में जो है ये सिग्नेचर हम बात करें कौन सी संधि हुई थी? तो बसीन की संधि हुई थी, है ना, ठीक है। सो, और कुछ इंपॉर्टेंट संधियां आप जो हैं याद रखें अंग्रेजों और मराठाओं के संघर्ष के बीच में जो हुई हैं। तो पहले आप याद रखेंगे सूरत की संधि जो कि 1775 में हुई। फिर हम बात करें पुरंदर की संधि 1776 में हुई। इससे पहले एक और पुरंदर की संधि हुई थी शिवाजी और मुगलों के बीच में, है ना। फिर बड़गांव की संधि 1779 में हुई, सालबाई की संधि 1782 में हुई, बसीन की संधि जो कि हम बात कर रहे हैं कब हुई? 1802 में हुई, है ना। इसके बाद देवगांव की संधि 1803 में हुई, सुरजी अर्जुन गांव की संधि ये भी 1803 में होती है, राजपुर घाट की संधि 1804 में, नागपुर की संधि 1816 में, ग्वालियर की संधि 1817 में, पूना की संधि 1817 में और मंदसौर की संधि 1818 में। तो ये संधियां आप याद रखेंगे। लॉर्ड वेलेस्ली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? तो पहला मराठा सरदार हम बात करें तो ये थे पेशवा बाजीराव द्वितीय, ठीक है। लॉर्ड वेलेस्ली की हम बात करें तो उन्होंने सहायक संधि शुरू की, ठीक है ना, जिसमें हम बात करें सहायक संधि स्वीकार करने वाले पहले राज्य, ठीक है, यहाँ पे मराठा सरदार पूछा है, डिफरेंस जो है आना चाहिए। पहला राज्य था हैदराबाद, फिर मैसूर, फिर तंजौर, फिर अवध, फिर बरार, भोसले, ये सारे हैं। इसके बाद हम बात करें एक और चीज़, जो इंदौर के होलकर थे ना, उन्होंने सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी। हम बात करें लॉर्ड वेलेस्ली की, इनका जो टाइम पीरियड रहा है 1798 से 1805 तक का रहा है। इन्हीं के समय टीपू सुल्तान जो है चौथे एंग्लो मैसूर युद्ध में उनकी मृत्यु हो गई थी और फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना 1854, ठीक है ना, हम बात करें 1800 में कलकत्ता में नागरा सेवा, नागरिक सेवा में भर्ती किए आ, किए गए युवकों को प्रशिक्षित करने के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई, जो अठारह सौ चौवन तक, 1854 तक अंग्रेजों को भारतीय भाषाओं की शिक्षा देने के लिए चलता रहा। आगे बढ़ते हैं, सहायक संधि को हम बात करें किसके काल में क्रियान्वयन में लाया गया, तो आंसर होने वाला है इसका लॉर्ड वेलेस्ली, जो कि हमने देख लिया है। निम्न में से सहायक संधि स्वीकार किसने नहीं की थी? तो मैंने आपको बताया इंदौर के होलकर ने सबसे पहले की थी, हैदराबाद के निज़ाम ने। ईस्ट इंडिया कंपनी का राजपूत राज्यों में सहायक संधि करने का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इनका जो मुख्य उद्देश्य था वो था अंग्रेजों की जो हम बात करें प्रभुसत्ता है वो स्थापित करना। एंग्लो नेपाल युद्ध किसके शासनकाल में हुआ? तो एंग्लो नेपाल युद्ध जो है वो हुआ था लॉर्ड हेस्टिंग्स, ठीक है। वॉरेन हेस्टिंग्स अलग हैं, लॉर्ड हेस्टिंग्स अलग हैं। लॉर्ड हेस्टिंग्स जो है 1813 से लेकर 23 तक रहे हैं, ठीक है ना। इन्हीं के समय में जो है एंग्लो नेपाल युद्ध हुआ, जो कि समाप्त हुआ संगोली की संधि के द्वारा। ये भी संधि भी आप याद रखेंगे, संगोली की जो संधि हुई 1816 में उसके द्वारा ये समाप्त हुआ था, ठीक है।
तथाकथित कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल गवर्नर जनरल ने मैसूर राज के, मैसूर राज को क्या करा, अंग्रेज़ प्रशासन में मिला लिया था। तो आंसर होने वाला है लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिक से क्या याद रखना है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल जो है कौन है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक है। जबकि गवर्नर, हम बात करें बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो वॉरेन हेस्टिंग्स थे। विलियम बेंटिक से और भी जो चीज़ें आपको याद रखनी है वो याद रखनी है। 1829 में, अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को जो इन्होंने समाप्त कर दिया था। ठीक है, फिर हम बात करें विधवाओं से रिलेटेड और जो ठगी प्रथा थी वो भी इन्होंने समाप्त की। सो काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो इनके द्वारा की गई थी। ठगों के दमन में निम्नलिखित में से कौन, किसका संबंध था, तो अभी जैसे कि मैंने आपको बताया क्या होने वाला आंसर है इसका कैप्टन स्लीमैन। ठीक है, हम बात करें जो कार्यकाल था, गवर्नर जनरल थे लॉर्ड विलियम बेंटिक थे, तो बेंटिक ने कर्नल स्लीमैन की सहायता से 1830 तक ठगी प्रथा को समाप्त कर दिया। और जो ठग थे वो देवी, काली देवी की पूजा करते थे। ठीक है, सती प्रथा पर पाबंदी किसने लगाई, हमने देख लिया है लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, जो कि 1829 में जो है इसको समाप्त कर दिया गया था। विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा किस वर्ष समाप्त की गई, तो आंसर इसका अठारह सौ उनतीस। इन, इनमें से किस वर्ष बंगाल से दासों के निर्यात को रोक दिया गया, तो आंसर है इसका 1789। क्या होने वाला है आंसर, 1789। लॉर्ड डलहौजी द्वारा अवध का अंग्रेजी राज में विलय निम्न में से किस रीति से हुआ था, तो सही आंसर है इसका कुशासन के द्वारा। लॉर्ड डलहौजी की हम बात करें, व्यपगत का सिद्धांत, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो है ये लेकर के आए थे। सर्वप्रथम सतारा, फिर जैतपुर, संबलपुर, बाघाट, उदयपुर और हम बात करें झांसी, नागपुर, ये सब इन्होंने इसमें विलय कर लिए थे। इसके बाद 1856 में अवध पर कुशासन का आरोप लगाकर इसको भी क्या कर लिया था, अंग्रेजी राज में मिला लिया गया था। और उस समय अवध के नवाब भी आप याद रखेंगे कौन थे, वाजिद अली शाह। जेम्स एंड्रयूज रेजमे भारत के किस गवर्नर जनरल का वास्तविक नाम था, तो आंसर है इसका लॉर्ड डलहौजी का। ठीक है, डलहौजी के कार्यकाल की हम बात करें 1848 से लेके 1856 तक रहा है। ठीक है, द्वितीय एंग्लो सिख युद्ध जो हुआ था, जब हम बात करें इन्हीं के टाइम पर हुआ, और इन्होंने पंजाब का ब्रिटिश शासन में विलय किया जो कि 29 मार्च अठारह सौ उनचास को किया। ठीक है, फिर द्वितीय एंग्लो सिख युद्ध के दौरान तीन युद्ध लड़े गए थे, ये भी हमें याद रखना है। पहला था रामनगर का, दूसरा था हम, आ, आ, दूसरा जो था 1848 में हुआ अनिर्णित का। ठीक है, आ, कौन सा है ये, कौन सा जो अनिर्णायक था, कौन सा था, चिलिया वाला। ठीक है, और तीसरा जो था वो कौन सा था, गुजरात का। ठीक है, तीसरा गुजरात में चिनाब नदी के किनारे पर हुआ। इसके बाद हम बात करें जिसमें सिख क्या हुए, पराजित हुए थे। द्वितीय एंग्लो बर्मा युद्ध जो है अठारह सौ बावन में, जिसके तहत क्या हुआ, लोअर बर्मा एवं पीगू को अंग्रेजी राज में मिला लिया गया। तो जो विलय का कम ज़्यादातर काम हुआ है ना वो इन्हीं के टाइम पर हुआ है।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? तो प्रमुख कारण था ब्रिटिश साम्राज्य की नीति, और अगर आपसे पूछ लिया जाता है तत्कालिक कारण तो वो था सैनिक आक्रोश, क्योंकि आपने देखा होगा जो कार्टिलेजेस थे उनमें क्या चर्बी मिला दी गई थी गाय की और सुअर की। फूट डालो राज करो, डिवाइड एंड रूल की जो नीति ये अपनाई थी लॉर्ड कर्जन ने, है ना। मुझे विश्वास है कि कांग्रेस अपने विनाश की तरफ जा रही है और मेरी यह बड़ी इच्छा भारत में रहते होगी कि शांतिप्रिय निधन के लिए इसका सहायक बनूं। यह कथन किसका है? तो आंसर है लॉर्ड कर्जन का। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन अवध का ब्रिटिश रेजिडेंट था जब अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ? ठीक है, विलय हुआ, तो आंसर है इसका जेम्स आउट्रम। और विलय कब हुआ था इसका? तो 1856 में। भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस गवर्नर के समय बिछाई गई थी? The most important question, answer इसका लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, कब? 1853 में जो पहली ट्रेन चली थी मुंबई से ठाणे, कितने? 34 किलोमीटर। ठीक है, लॉर्ड डलहौजी के टाइम पर जो पोस्ट ऑफिस एक्ट था वो भी पारित हुआ था। ठीक है, इन्होंने पृथक रूप से भारत में पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग पीडब्ल्यूडी की स्थापना की थी और स्वतंत्र विभाग के रूप में लोक सेवा विभाग की स्थापना की थी। शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था। तो ये चीज़ें आप लॉर्ड डलहौजी से याद रखेंगे। किस का, आ, किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा प्रारंभ की थी? तो आंसर इसका ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे। ठीक है, ये भी हमें याद रखना है। ब्रिटिश भारतीय राज क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार हुआ तो ये हुआ है डलहौजी के समय में। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में आया था? ये आया था लॉर्ड कैनिंग के टाइम पर, जबकि सती प्रथा वाला हम बात करें वो लॉर्ड विलियम बेंटिक से रिलेटेड है। लॉर्ड कैनिंग से क्या याद रखना है? अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय थे ये भारत के, है ना। इन्हीं के समय में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। इसके बाद हम बात करें विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856, ठीक है, और जो है ईश्वरचंद्र विद्यासागर की भी काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका इसमें रही है। आगे बढ़े, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को ब्रिटिश महारानी विक्टोरिया को घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर किसने सुनाया? तो आंसर है इसका क्या होने वाला आंसर? लॉर्ड कैनिंग ने, क्योंकि वो ही क्या थे उस टाइम पे गवर्नर जनरल थे, फिर उनको क्या बना दिया गया? वायसराय बना दिया गया। इनमें से कौन एक भारत का प्रथम वायरस वायसराय था? तो बता दिया है मैंने लॉर्ड कैनिंग। और अगर पूछ लिया जाए अंतिम गवर्नर जनरल तो वो भी कौन थे? लॉर्ड कैनिंग थे। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र पढ़कर लॉर्ड कैनिंग ने कहाँ सुनाया? ठीक है, क्वेश्चन डिफरेंस समझ रहे हैं, कहाँ पर सुनाया? Allahabad, nowadays it is Prayagraj. Okay so guys, ये जो थी हमारी आज की वीडियो थी, आई होप वीडियो आपको पसंद आई हो। प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.